नमस्कार शहजाद जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
शहजाद जी, ये जो एक बंगला बने न्यारा प्रोजेक्ट है arvind kejriwal का, ये तो पूरी तरह से बेनकाब हो गया। उन्होंने तो करोड़ों खर्च कर दिए इस प्रोजेक्ट के लिए, और वो भी अवैध तरीके से।
देखिए, ये दरअसल केवल एक केजरीवाल के महल के रेनोवेशन की कहानी नहीं है, बल्कि ये मानसिकता, सोच और विचारों के रेनोवेशन की और राजयोग से कैसे राजरोग तक ये पहुँच गए उसकी कहानी है। 45 करोड़ रुपए आप अपने बंगले को और सुहाना और आलीशान बनाने के लिए खर्च करते हैं उस समय पर जब कोविड काल था, और उस 45 करोड़ रुपए को अगर दिल्ली वासियों के लिए इस्तेमाल किया जाता तो किस प्रकार से लाखों वैक्सीन डोजेस आ जाती, हजारों कॉन्सेंट्रेटर आ जाते, 4500 बेड बन जाते, 180 क्लासरूम बन जाती जिसमें हजारों बच्चे पढ़ लिख पाते। परंतु उसके बदले आपने क्या किया, आपने अपने घर में 3 करोड़ की वियतनामीज मार्बल लगाई, 1 करोड़ के पर्दे लगाए, पीडब्ल्यूडी ने 1 करोड़ कंसल्टेंसी में किसी को दे दिए। ये तो कभी किसी ने सुना नहीं कि पीडब्ल्यूडी किसी को 1 करोड़ कंसल्टेंसी में दे दे। 90 लाख रुपए मैंने इस कागज में देखा है, 90 लाख रुपए शावर कर्टन और स्टील रेलिंग जो स्टेयरकेस की रेलिंग है उसके लिए खर्च हो गए। तो इस प्रकार का जो खर्च किया गया इसको कह सकते हैं ऑब्सीन खर्च किया गया है। और जिस प्रकार से इन्होंने पहले आइडियोलॉजिकल करप्शन किया कि कांग्रेस से गले मिल गए, फिर इन्होंने वित्तीय करप्शन किया, फाइनेंशियल करप्शन, शराब घोटाला, हवाला घोटाला, और ये जिसको कह सकते हैं मॉरल करप्शन, मतलब कि एफिडेविट पर लिखते थे कि हम बड़ा बंगला नहीं लेंगे, सामान्य तरीके से रहेंगे, परंतु उस पर पूरा यू टर्न करते हुए आज किस प्रकार से एक महल में रह रहे हैं, ये नैतिक करप्शन का भी उदाहरण सामने आया है।
अब तो cbi में भी शिकायत चली गई है, कहा जा रहा है कि एलजी किसी भी वक्त आदेश दे सकते हैं कि इस पूरे घोटाले की cbi जांच हो। कैसे 45 करोड़ एक बंगले के रेनोवेशन पर ही खर्च हो गए?
अंजू जी, इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है, इसमें कोई भी एजेंसी इसमें जांच करना है तो करे, परंतु आपने अगर देखा होगा इसके खुलासे में एक बड़ा एंगल सामने आया है कि जब भी इस काम को कमीशन किया गया कुछ 6-7 चरणों में 2020 से लेकर 21-22 तक, हर बार 10 करोड़ से कम की राशि को आवंटन किया गया। ये क्यों किया गया? क्योंकि जीएफआर जो 2017 है दिल्ली का, गाइडलाइंस फॉर फाइनेंशियल रूल्स या जो गवर्निंग रूल्स है फाइनेंशियल नॉर्म्स के दिल्ली सरकार के, उसके तहत अगर 10 करोड़ या 10 करोड़ से ऊपर का कोई भी खर्च होता है तो उसके अंदर एक इंटेग्रिटी कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है कि कोई करप्शन नहीं होगा, और वो लेवल ऑफ ऑफिसर्स के बीच से जाता है जिसमें कि वो चेक करते हैं कि सारी प्रोसेसेस फॉलो हुई कि नहीं। इसीलिए 10 करोड़ से कम खर्च रखा गया। कहीं पर खर्चा 9 करोड़ 99 लाख, कहीं पर खर्चा 8 करोड़ सौ, 7 करोड़ सौ सौ फिगर, तो ये इस प्रकार से खर्च किया गया है। दूसरी बात, sanjay singh ने एक बयान दिया कल, उन्होंने कहा कि उन्होंने तो पुष्टि कर दी कि खर्च हुआ है। उन्होंने कहा 80 साल पुराना था घर, छत 3 बार गिर रही थी और ये छत गिरती रही, इसलिए पीडब्ल्यूडी ने इसको पूरा तुड़वा के नया बनाया। उस जोन में तुड़वाने की परमिशन लिए बगैर उस घर को तुड़वाया नहीं जा सकता। यदि घर को तुड़वाया गया था तो उस कालखंड में चीफ मिनिस्टर उसका परिवार कहां रह रहा था? यदि ये रिकंस्ट्रक्शन का काम है तो ये केवल रेनोवेशन का काम है। और अंजू जी, मैं आपसे पूछता हूं, क्या इंजीनियरिंग का कोई ऐसा डेवलपमेंट हुआ है यदि छत गिरती हो तो उसको स्टेबल करने के लिए 1 करोड़ का मार्बल, 1 करोड़ का कर्टन लगाया जाए? यदि ऐसी कोई खोज की गई है तो मुझे इसके बारे में नहीं पता।
मैंने तो ये सुना है कि जो बाथरूम है उनमें कबोर्ड भी चार चार पचास पांच पांच लाख के लगाए गए हैं और इतना सारा पैसा उस बाथरूम के लिए भी खर्च किया गया। बंगले में एक नहीं पंद्रह वॉशरूम है। इस तरह का बंगला तैयार करवाया arvind kejriwal ने।
देखिए देखिए, अगर आप एक चीज नोटिस करेंगे अंजू जी, अगर आपके पास शायद ये कागज आए हैं नहीं आए हैं, और मुझे तो बताया गया कि इसमें भी बड़ा खेल है। ये कागज जो भी है, ये कागज तो पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट दिल्ली सरकार के है, विकास भवन, विकास सदन, वहां पे ये सारी चीजें साइन हुई थी। उस समय पर शायद तत्कालीन जो मंत्री थे सत्येंद्र जैन थे। अब एक थियरी तो ये भी चल रही है कि क्या सत्येंद्र जैन के नाराजगी के चलते उनके करीबियों ने इस कागज को मीडिया तक पहुंचाया है, पर शायद जो भी हो इसमें मुझे नहीं पता रहस्य क्या है, वो तो मीडिया अपने स्रोत कभी दिखाती नहीं है, बताती नहीं है।
बाहर
पर ये कागज अगर आप देखेंगे तो एक वर्ड आपके सामने उछल कर आता है, कल पात्रा जी ने भी बताया, सुपीरियर, मतलब इसमें कोई भी काम इंफीरियर है ही नहीं। अगर ऑर्नामेंटल वर्क होना है तो वो सुपीरियर होना है, अगर स्पेसिफिकेशन लगना है सुपीरियर लगना है, अगर शावर का कर्टन लगना है सुपीरियर लगना है, मार्बल लगना है सुपीरियर लगना है। तो ऐसे में जो आसन है जिस पर बैठना है और जिस पर निवृत्त होना है, जिसमें आपको एक प्रकार से रिलीव होना है, तो वो आसन आम कैसे हो सकती है? वो भी सुपीरियर क्वालिटी की लगेगी। तो अंजू जी, अगर 4 लाख का टॉयलेट सीट लगा है तो वो एक बहुत ही खास व्यक्ति के लिए लगा है, तो उनकी सुपीरियर क्वालिटी को देखते हुए उस सुपीरियर व्यक्ति के लिए सुपीरियर आसन है, और सुपीरियर आसन का कॉस्ट 4 लाख होता है। उसमें बहुत सारे बटन फंक्शन होते हैं। अगर आप देखेंगे 4 लाख, आप अपने दर्शकों के सहायता के लिए जब ये आप इंटरव्यू दिखाएंगी तो साइड में उसके विजुअल दिखाना, उसमें 15 बटन होते हैं कीबोर्ड की तरह, बिल्कुल एक एक फोन होता है वैसा कीबोर्ड होता है। और उसमें मैंने, क्योंकि 7 स्टार होटल में ये होते हैं, वहां पे हमने देखा है टेम्परेचर कंट्रोल होता है, क्योंकि ठंडा ना लग जाए कभी पानी। फिर उसमें पानी किस प्रकार से और किस प्रकार का भाव आएगा, स्प्रिंकल होकर आएगा या जेट से आएगा, ये बहुत अलग-अलग प्रकार की चीजें होती है। तो ये सुपीरियर क्वालिटी का लगा होगा 4 लाख का।
लेकिन आप सोचिए कि एक आम आदमी जो कहता था कि मैं एक कमरे में के मकान में रहूँगा, हमारे सारे मंत्री जी वो भी आम लोगों की तरह रहेंगे, कभी गाड़ी नहीं चाहिए होगा, कभी बंगला नहीं चाहिए होगा, उसके इतने बड़े-बड़े नखरे, इस बात की तो सच में हैरानी हो रही है।
देखिए, सियासी धर्मांतरण का एक जीता जागता उदाहरण है arvind kejriwal और उनकी पार्टी। जब वो निकले थे तो वो इंडिया अगेंस्ट करप्शन थे, अन्ना हजारे उनके लीडर थे। उस समय पर अन्ना हजारे कुटिया में रहते थे तो ये भी ड्रामा करते थे कि हम भाई कुटिया में रहेंगे, पैर पसारने तक की जगह चाहिए, 2-3 इंच छोड़ दो बस, और उतना ही पैर पसारना है हमें, और कुछ नहीं चाहिए। हम गाड़ी नहीं लेंगे, हम बंगला नहीं लेंगे, एफिडेविट साइन किया था, हम भ्रष्टाचार नहीं करेंगे, कांग्रेस से नहीं मिलेंगे, बच्चों की सौगंध तक खाई थी। अब जैसे ही राजयोग हुआ, और बहुत जल्दी राजयोग हुआ, तो राजयोग में राजभोग के इतने आदी हो गए कि सबसे पहले संक्रमण राजरोग का उनको लगा है। और ऐसा संक्रमण लगा है कि अन्ना हजारे तो आज भी अपनी कुटिया में हैं, परंतु लालू के ये शागिर्द बने हैं। और लालू जी की जिस प्रकार से संपन्नता हमने देखी है कि गौ माता का चारा चुरा कर ये संपन्नता उनके और तेजस्वी की आई है, उसी राह में, उसी कंपटीशन में आज arvind kejriwal भी कहीं ना कहीं खड़े हैं। हर चीज सुपीरियर तरीके से उन्होंने अपना बंगला बनाया है और इसको बेशर्मी से इसका बचाव करने के लिए आम आदमी पार्टी के लोग आज भी खड़े हैं। परंतु कुछ इनके साथी है, प्रशांत भूषण का ट्वीट देख लीजिए क्या लिखा है उन्होंने, और जो उनके पुराने साथी थे उन्होंने कम से कम इसकी, इसकी निंदा की है, इसका खंडन किया है। ये हकीकत है उनकी।
लेकिन आप ये देखिए कि जब से वो विशेष सत्र बुलाया था विधानसभा का, जिसमें एक महाराजा की कहानी सुनाई थी arvind kejriwal ने, उसके बाद से तो पूरी तरह से खामोश है, कुछ बोल ही नहीं रहे हैं। राघव चड्ढा जिस तरह की बातें कर रहे हैं कि कल से दिल्ली में महाराज, चौथी पास महाराज के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे, उसको आप किस तरह से देखते हैं? ये कौन सी राजनीति है?
देखिए, राघव चड्ढा जी को तो बादशाह का जो महल बना है उसके ऊपर उनको प्रदर्शन करना चाहिए कि किस प्रकार से ये बादशाह का महल उन दिल्ली वासियों के शवों पर बना है जिनको ऑक्सीजन की कमी और ऑक्सीजन टैंकर की कमी और सिलेंडर की कमी के कारण उनको अपनी जान गंवानी पड़ी जब महाराज अपना महल बना रहे थे। उनको प्रदर्शन करना चाहिए कि जो आज महल में रह रहे हैं उनके अक्यूज नंबर 1 मंत्री आज जेल की सलाखों में, आज भी उनको कोर्ट ने राहत नहीं दी है और भ्रष्टाचार किया है। और उनको प्रदर्शन करना चाहिए कि किस प्रकार से कॉमनवेल्थ गेम्स स्कैम में जिस प्रकार से एक टॉयलेट पेपर का रोल 400 का 4000 में उसका खर्च दिखाया गया, आज ये कौन सा महल है जिसमें कि 1 करोड़ के कर्टन लगे हैं और वो कर्टन लगे हैं या नहीं लगे हैं, अगर पत्रकार देखने जाता है तो उसको धक्का मार के बाउंसर हटा देते हैं। तो राघव चड्ढा जी को तो ये प्रदर्शन करना चाहिए कि भाई साहब आप कहां से चल पड़े थे और कहां पर आ गए हैं। परंतु मुझे लगता है कि पता नहीं राघव चड्ढा जी के भी कितने ऐसे महल या उनके भी किस प्रकार के घर बन रहे होंगे, बंगले बन रहे होंगे, तो हो सकता है कि ये भ्रष्टाचार का भाईचारा है और उसमें ये लोग उतर के प्रदर्शन करेंगे भ्रष्टाचार के बचाव में। और पहली बार एक प्रदर्शन किया जाएगा कि राजा अपना महल बनाता है और उसको जस्टिफाई करने के लिए प्रदर्शन भी करता है।
बिल्कुल, और प्रदर्शन से ही निकली हुई पार्टी है तो फिर जाहिर सी बात है हर बात पे प्रदर्शन करना उनकी फितरत में ही शामिल है। लेकिन ये कहना कि अ, से, सेंट्रल विस्टा बना है 500 करोड़ का, 8400 करोड़ के जहाज खरीदे गए अ, मोदी सरकार की तरफ से, उसका हवाला देकर ये अपने इस महल को जस्टिफाई भी कर रहे हैं।
नहीं, ये सब बोगस आर्ग्यूमेंट है। 8400 करोड़ के जो प्लेन जिसके बारे में बार बार को कहते हैं, उनकी जो नई नई दोस्त बनी है कांग्रेस पार्टी, उसी के जमाने में, यूपीए के जमाने में वो प्लेन सिक्योरिटी पर्पस के लिए पीएम और बाकी जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे ऑफिशियल्स हैं उनके लिए वो उन्होंने क्लियर किया था। तो कांग्रेस को जाकर बताया वो कि कांग्रेस ने गलत किया, सही किया, और उसकी तुलना इससे करना, मतलब एक देश के प्रधानमंत्री और देश के जो वरिष्ठ हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन होल्डर्स के लिए जो यूपीए के जमाने में प्लेन्स खरीदने का एक प्रपोजल था, उसकी कंपैरिजन एक मुख्यमंत्री अपने निजी आवास के लिए 45 करोड़ रुपए खर्च करे और उसमें वियतनामीज मार्बल लगा के 1 करोड़ के पर्दे लगाए, तो मुझे लगता है कि ये पर्दा गिर चुका है और ये पर्दा उठ चुका है और पर्दा उठने के बाद इनका असली चेहरा सामने आ चुका है।
बिल्कुल, इनका असली चेहरा सामने आ गया है। और सबसे बड़ी बात तो यही है शहजाद जी कि यही लोग थे जो भ्रष्टाचार की बात करते थे और ये कहते थे कि इन्हें कुछ नहीं चाहिए, लेकिन सत्ता में आने के बाद इन्हें सब कुछ चाहिए। आपने विस्तार से इस मसले पर जो चर्चा की उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
नमस्कार।
धन्यवाद।